दोस्तो गुडावड पंची राजस्थान और पकिस्तान में पाये जाते हैं ये पंची दिखने में बहुत बड़े पंची होते हैं ये पंची घास के मैदान में पाये जाते हैं इस पंची का इतना भारी शरीर होने के बावजूद ये उड़ पाते हैं गुडावड पंची राजस्थान का राजी पंची भी माना जाता है अगर इस पंची के वजन और लंबाई के बारे में बात करें तो इस पंची का वजन करीब 7-8 kg तक होता है और इसकी लंबाई करीब 120 cm जितनी लंबी होती है इस पंची के शरेड की बात करें तो इसके सिर पर काली की रीट होती है जिससे इस पंची को आसानी से पहचाना जा सकता है ये पंची अधिकतर अकेले में रहना पसंद करते हैं यह पंची एक शर्मीला पंची माना जाता है इस पंची की अवाज को आप 500 मेटर की दूरी से सुन सकते हैं मादा पंची की तुलना में नर पंची से थोड़ा बड़ा दिखते हैं अगर हम इस पंची के रंग की बात करें तो इस पंची का रंग भूरा होता है इस पंची के पंख पर काले या तो स्लेटी रंग के निशान होते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ पंची कई दिनों तक बिना पानी पीए जीवित रह सकता है। यह पंची तेज उड़ने के साथ साथ बहुत तेजी से दोड़ सकते हैं और उची छलांग भी लगा सकते हैं। इस पंची के भोजन के बारे में बात करें तो यहाँ पंच पंची का मुक्य खोराक, दाने, साप, छिपकिलिया, बीज, बेर आधी होते हैं। इस पंची के कुछ प्रकिर्तिक दुश्मन भी हैं जैसे कि कुट्ते लोमडी और बड़े शिकारी होते हैं। यहाँ पंची वर्तमान समय में खत्रे में हैं। इस पंची की संख्या बहु कारी के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद